नमस्कार, मैं Dr.Jhanak Saklecha लेकर आई हूँ महिलाओं के लिए एक series pregnancy and its complications, जिसके अंतर्गत आज हम बात करेंगे vomiting in pregnancy के बारे में। Vomiting in pregnancy, जिसे आम भाषा में जी घबराना या उल्टी होना भी कहा जाता है, ये pregnancy के सबसे अर्ली साइंस में से एक है, जो कि बहुत ही कॉमन है। अधिकतर ये 12 से 14 हफ्ते में सबसाइड हो जाती है। चूँकि ये सुबह के समय अधिक होता है, इसीलिए इसे मॉर्निंग सिकनेस भी कहा जाता है, पर कई बार ये पूरे दिन भी रह सकता है। और जब ये सीवियर होता है, जिस दौरान महिला अपनी दिनचर्या ठीक से नहीं कर पाती, तो इसे मेडिकल टर्मिनोलॉजी में HYPEREMESIS GRAVIDARUM कहते हैं। ये एक ध्यान देने वाली स्थिति है। आइए अब हम इसके कारण जानते हैं कि ये कैसे होता है। Pregnancy के साथ-साथ एक महिला के शरीर में कई बदलाव आते हैं। Vomiting in pregnancy का सबसे मुख्य कारण है हार्मोन एचसीजी लेवल के में बदलाव आना। और कुछ और कारण हैं जो इस स्थिति को ट्रिगर और या फिर वर्स करती हैं। सबसे पहला, ट्विंस या फिर ट्रिपलेट्स। सेकंड, स्ट्रेस या तनाव। थर्ड, अधिक थकान होना। फोर्थ, फ्रिक्वेंट ट्रैवलिंग। आइए अब हम इसके ड्यूरेशन के बारे में जानते हैं। जनरली यह 12 से 14 हफ्ते में ठीक हो जाती है, पर कई बार यह पूरी pregnancy में भी रह सकती है। चलिए अब हम बात करते हैं इसके treatment के बारे में। Treatment हमें डॉक्टर से कंसल्ट करके ही लेना चाहिए, परंतु कुछ जनरल मेजर्स अपना के हम इस स्थिति की गंभीरता को थोड़ा काबू पा सकते हैं। जैसे थोड़े-थोड़े समय में थोड़ा-थोड़ा खाना, eat small meals throughout a day. दूसरा, खाली पेट नहीं रहना। तीसरा, आप अर्ली मॉर्निंग बिस्किट्स ले सकते हैं। फोर्थ, थोड़ा नींबू पानी ले सकते हैं। proper फ्लूइड्स लेना। Vitamin b6 supplements भी ले सकते हैं। जिंजर एंड उसके प्रोडक्ट्स ले सकते हैं। spicy foods अवॉइड करना और बीच-बीच में छोटे-छोटे नैप लेकर या फिर रेस्ट कर कर भी आप इस चीज़ को अवॉइड कर सकते हैं। तो ये थी हमारे आज के टॉपिक के बारे में जानकारी। अगर आप इस बारे में और जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे ब्लॉग को भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप-, डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you.